प्रसन्यचित दिख रहे हैं उर्जा से भरे दिख रहे हैं और ये जिस कारेकरम का प्रतीक शाती जिस कारेकरम का इंज़ार था देखिए प्रधानमंती नरेंद मोदी उनका भाव भंगीमा देखिए उनकी आप देख सकते हैं कितने आत्मिश्वा से और उर्जा से उनका प्रदानमंती नरेंद मोदी का बहुत बड़ा दिन बहुत बड़ा अवसरा आज का मंदीर के इस प्राण प्रतिष्ठा महौत सव का नामा भीधान फेस्टिवल ऑफ हर्मनी यानि कि सम्वादिता का महौत सव रखा गया है उसको सार्थत करें ऐसा एक निदर्शन अभी हम यहाँ देख रहे है भारत के विभीन दस राज्यों के परंपरागत परिवेश में सज्ज प्रजावर्ग मानिनिय प्रधान मंतरिश्री का स्वागत कर रहा है दक्षिन भारत का प्रतिनिदित्व करता हुआ तो यहां उत्तर भारत का प्रतिनिदित्व करते हुए पंजाब राजस्तान आदी राज्यों के परंपरागत परिवेश में सज्ज जनता उपस्तित है पश्चिम भारत का प्रतिनिदित्व करते हुए यहां गुजरात और माहराष्ट्र के परंपरागत परिवेश में सज्ज दर्शक समूदाई प्रधान मंतरिश्री का स्वागत कर रहा है तो पुर्व भारत का प्रतिनिदित्व करते हुए औरिस्सा और पश्चिम बंगाल्स का परम परागत परिवेश में सज्ज प्रजावर्ग माननिय प्रदान मंतरी श्री का स्वागत कर रहा है चित्रपट पर भी इन राज्यों की भाशा में लिखा गया स्वागतम शब्द द्रस्टी कोचर होता है भारत की यही विशेस्ता है यूनीटी इन डाइवर्सिटी विवीदता में एकता तो भारत की यह पहचान का एक रदयंगम द्रश्य यहां हम देख रहे है द्रामे माननिय प्रधान मंत्री श्री सभी का अभी वादन स्विकार रहे है वेपी आज मंदीर का दर्शन करके अत्यंत खूश मालूम पड़ते है और अब माननिय प्रधान मंत्री श्री मोदी जी स्वागत कक्ष से मंदीर परिसर में प्रवेश कर रहे है स्वागत कक्ष में माननिय प्रधान मंत्री श्री का अभी वादन B.A.P.S. संस्था के वरिष्ट संतों से हो रहा है जो संत समुदाई B.A.P.S. की सेवा लक्षी प्रवृत्यों में महत्व पुर्ण भुमी का निभा रहा है संत गण के साथ B.A.P.S. के ट्रस्टी गण से भी आदर्णिय प्रधान मंत्री श्री का अभी वादन हो रहा है ये सबी बग्त मानिय प्रधान मंत्री श्री मुदी जी के प्रती अभार प्रधिर्शित कर रहे है के लिए मत्री को है us a little bit more about what is on this wall yes अरिवाई जो वाल अफ आर्मनी यानि की सम्वादीकाद की दिवार को हम देख रहे है जैसे या अबुदाबी का बीए प्याप्यास हिंदु मंदीर सम्वादीता का सिमा चिन्न है तो उसकी इस विशेष्टा का ही प्रतिभीम या वाल आफ हार्मनी पर जिल मिला रहा है यहां आप देख सकते है माननिय प्रदान मंत्री श्री मुदी जी अबुदाबी के राजा के साथ इस मंदीर का जब M.O.E. हुआ तब उसकी विगत समझ रहे थे इस दिवार पर विश्व के प्रसिद्ध 26 सिमाचिन रुप्स मारक की रचना हुई है जिसमें फ्रांस का एफिल टावर अमरीका का स्टेच्यू अफ लिबर्टी भारत का स्टेच्यू अफ यूटी रुबिंस्वील का अक्षर धाम और यहां United Arab Emirates के भी सिमाचिन रुप्स मारक इस दिवार पर खड़े है जो पूरा विश्व एक है वो बता रहा है Yes, Sammi. And I think the beauty of this wall goes beyond its physical features. this wall here has brought the entire world together at this very moment Prime Minister Modi is meeting the individuals from various faiths who have brought this message of harmony to life and as you mentioned normally walls divide but here this wall of harmony is bringing communities cultures and nations closer together music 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 झाल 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 इसके बारे में स्वाम इश्वर चरणदास जी माननिय प्रदान मंतरी श्री जी को अवगत कर रहे हैं झाल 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 भगत कर प्रदे को प्रध्रन संवादिता न् अर्चित्वा चरनार विंद युगलं मोदीनरेंद्राईह यच्छत्यन्जली मक्षराय हरये स्वामी प्रमुः एक समय जो असंभव सा लगता था वा मंदीर परंपुझ्य प्रमुः स्वामी माहराज ने की प्रार्ठना से आज साकार हो चुका है तो यहाँ एक प्रार्ठना स्थली का भी निर्मान हुआ है जहाँ आकर यात्री अपनी प्रार्थना रख सकता है जो कारिय हम हमारे जीवन में असंभव सा लगता है उसको सिद्ध करने की प्रार्थना यहां करने से वो कारिय हम जीवन में सिद्ध कर सकेंगे ऐसी भावना से यह प्रार्थना स्थल का निर्माण हुआ है वहां प्रधान मंत्री श्री भी अपनी प्रार्थना रखेंगे कर दो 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 च mock . कर दो कि अ खब कर दो ़ाओ काउमिने सक्टॉर मुदा Σबक्टर शेंसरीनपस क記 탄 संतित्सार JACC and the message of harmony that it is bringing to communities, countries, and the world. This has been created by a global team of animators, sound engineers, and graphic designers under the guidance of a creative director, and will be open to all visitors starting from today. Within the immersive experience, visitors will step into a 12-minute audio-visual journey. There are 24 projectors which envelope all four walls and even the floor. creating a 360-degree canvas that immerses you directly into the heart of the mandir story. This immersive experience will highlight the beauty of the mandir and the revival of 10,000 years of ancient art that this mandir expresses. इस मंदिर की निर्मान गाथा भी अत्यांत रोचक और रोमांचक है. साथ शिखवरों से अलंकरूतिया मंदीर युनाइट आरब एमिरेट्स के साथ अमिरेट्स का प्रतिनी दीत्मा मानो कर रहा है. बेनमून कला के साथ भी नमून कला के साथ भी नमून कला के साथ कर दो कर दो कर दो मंदिर आबदाबी कि एक थरत लार्डोड़री Xin जो गील, एक लीवे लेक्रेंगा हुआ एड दावुडिभी औ कर्ना अदावी गारहा हुआड हो है इल्वत्बा इल्वा यह अब कने फिर प्री इलान विद्यूत अझूंष गारूए हैं रि मैंनुझें इसमें घ्रसान तो जारहें and suddenly we got instructions that keep everything on hold after a few months we suddenly were informed 13.5 acres on the arterial road of Abu Dhabi to Dubai when the land was first received we had already made the original concept designs to see if that plan would be feasible we did a geotechnical survey and what we found was surprising there was a 20 meter thick stone in the middle of the plot where the Mandir was expected to be built when we started this project we started really a surprise because before reaching the execution level itself we reach high road I feel this is the first time in the GCC more than 15 years I am working in GCC and first time I felt I find such a good form this is a thousands of years of culture and human creativity and human wisdom and human faith which is encapsulated in the expression of a temple the real change is when different cultures deal with each other more respectfully more equally more fairly and for me that is an important expression of that what we call rebalancing I would take an enormous amount of you know for me a personal fulfillment at seeing this it's really piece of art and this is a place of worship whereas the whole people who are in the UAE will come and pray opening this temple in Abu Dhabi people coming from all around the world to see the story which has been crafted on the building from different culture from different country stories it's it gives you that feeling of harmony and peaceful I have to say that this is the symbol of harmony that will stand the test of time for thousands of years into the future this is the place for humanity a place of wonderful craftsmanship this is actually once in a millennia it's a temple of humanity symbol of harmony of different cultures communities coming together and and it's it's a symbol of faith so you generations ko inspire karnevala mandir it's just one word it's just beautiful beautiful I think this is not the construction of mandir has been the blend of the innovation and overcoming the challenges we have used heat resistance nano tiles and heavy glass panels merging both with the traditional aesthetic stone structure with the modern-day functionality every steps from advanced material to overcoming timeline exemplify the prime minister is now looking at the sub fossil oaks this mandir is not just a place of worship but it is a living testament to national harmony here an individual from the Czech Republic has donated six seven thousand year old sub fossil oaks to share the message of unity across communities across cultures and countries If I believe mymaning pretend mantri Shri Modi ji mandir ki ek wishtishaj ja ga ki or a gay barra river jaha withdraw the denha hai I of divinity I of divinity I of divya tae Dev今天 I am sab shanti chahte hai but what tab mila gem having Elizabh everytime abhi ghem but लेंगे, सभी में शूब देखने से हम समवादिता रख पाएंगे, वही समवादिता विश्व में शान्ती लाएगी, सभी में शूब देखने की दुरुष्टी देने वाला यम्बंदीर है, उसका निदर्शन करते हुए यहाँ आई आफ डिविनिटी, दिव्यता के नेन की स्थापना हुई है, जहां से श्रीमान बुदीजी ने मंदिर का दर्शन किया, करते हैं, जहां से बिविनिटी देने का दो देखने के लाएगी, । अंडायों, इस्तर्टर अवर्ड़ बलत आन पान फ फिर्ड मान्ड़ ये धूमाल ए लून। अने इजड ए लूंड़े ले वांडा नाषिवार्ड प्रिक्षिन. चाहते हैं, मैंने याइ नन्यमादार प्रीज आन्यमादे लन्यमादे विख외 मेरे से कहना वेकी हैं करुंदों चुर्छर मिन में समय हैं आई ओफ डिविनिटी से आगे, अब माननिय प्रधान मंत्री श्री मंदीर की और अग्रेसर हो रहे हैं, हम सब जानते हैं कि बड़ी बड़ी संस्कुरूतिया नदी के किनारे पर पनपी है, उसका विकास नदी के किनारे के आसपास होता रहा है तो यहां इस मंदीर की संुरचना में भी गंगा, यमुना और सरिस्वती की धाराये बह रही हैं और उसके तट पर एभव्य B.A.P.S. हिंदू मंदीर खड़ा हुआ है सामन्य तोर पर पानी निचे गिरता है, लेकिन यहां मंदीर के आगे जो वाटरफॉल है उसमें आप गौर से देखेंगे तो नजर में आएगा कि पानी की कुछ बुंदे उपर भी चड़ रही है मनुष्या नाम सहस्रेशू का शित्यतती सिद्धे का मर्म सर्जाती हुई यह रचना उस पर दुरुष्टिपात करके अब मानिनिय प्रधान मंतरी श्री मोदी जी कलश पूरित जल को गंगा जी की धारा में बहा कर अपनी अजली दे रहे है संयुक्तार बदेशेत्र सनातन सुमंदिरे लोक पावनिहे गंगे जले स्मिन सन्नि धिम्कुरू उम् श्री गंगा येई नमह श्री गंगाम आवाहयामी स्थापयामी नमस्करोमी गंगा जी की धारा में जल कलश का सिंचन करके अब माननिय प्रदान मंत्री श्री मुदी जी भारत की पवित्र नदी यमुना में अपनी जलदारा बहाने के लिए आ रहे है संयुक्तार बदेशेत्र सनातन सुमंदिरे कूते कालिंदियमुने जले स्मिन सन्नि धिम्कुरू उम् श्री गंगा येई नमह श्री गंगाम आवाहयामी स्थापयामी नमस्करोमी गंगा जी और यमुना जी की धाराओं में जल कलस से जलका सिंचन करके अब ब्रदान मंत्री श्री मुदी जी मंदिर की सोपान पंक्तियों को चड़कर मंदिर में प्रवेश करेंगे मंदिरम सनातनम रमक्ष्वामी संकल्पितन कर दो आइज प्रदान मंत्री श्री का बंदिर में स्वागत करने के लिए इस मंदिर के विश्वा कर्मा निरमाता परम पुझयप्रकट घ्रम्प्रम्प महंत स्वामी माहराज है उनके चरणों में अभीवंदना माननिय प्रदान मंत्री श्री कर रहे है उनके चरणों में अभीवंदना में अभीवंदना मंत्री श्री कर रहे है प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र भाई मुदी जी परंपुजय महंत स्वामी माहराज का अभीवादन कर रहे है इस मंदिर की भेट देने के लिए मंदिर का उपहार देने के लिए कृतगनता से प्रदान मंत्री श्री ने स्वामी जी का सतकार किया महंत स्वामी महाराज भी उनका पुश्पहार से स्वागत सत्कार और अभिवादन कर रहे हैं अब मंदिर का लोकारपन महंत स्वामी महाराज के साथ माननिय प्रदान मंत्री श्री मुदी जी कर रहे हैं अथ मंदिरोध घाटन विदिही अध्यात्र संयुक्तारब राष्ट्रे अभुधाबी नगरे विश्वैकता संवाधिता प्रेम शांति इत्यादि मुल्य प्रसारनार्थं समस्तलोक कल्यानाय बीए पीएस हिंदु मंदिरस्य उत्खाटनम अहं करोमी अच्यो कर रहे हैं आपFr66. O जया के ये ल斌से से किसे ये ये के Allबड़ियार ये लाफ सब्स费 एकाश or ससे आप ए ल मेंगून जार्स चार्स लगल जाइब सिंपलेशन IS फे लοुगलां लुगलेशन जिसके, लोगह capable and Slending Dyr的 Yamo है which are so distinct in nature, can create a beautiful world, you and I, who are just a little bit different, can come together and create a more harmonious world. परम्पुज्य महन्त स्वामी महराज के करकमलों से संपन्न हुई है, वेद उपनिशद में वर्नित, ब्रम्व और परव्रम के स्वरूप समान ही, या अक्षर पुर्शोतम महराज के समक्ष बिराज मान होकर, अब मानिनिय प्रदान मंत्री श्री मुदी जी, वेदोक्त विदी से इस मुर्तियों का पुजन करेंगी. B.A.P.A. संस्था के स्थापग ब्रम्व सरूप शास्त्री जी महराज का आज जन्म दीन है, उन्होंने अक्षर पुर्शोतम उपासना के मंदिरों की रचना का प्रारंब किया था, पूरे विश्व में भ्रम्व सरूप योगी जी महराज और प्रमुक स्वामी महराज ने ऐसी सनातन उपासना के मंदिरों का निर्मान किया, और आज अबुधाबी में ये मंदिर का लोकारपण हो रहा है. हम दुनों हाथ जोड़कर मंगलाचरण करेंगे. स्वामिनारायनारंभाम यग्नपुरुषमध्यमाम महंतस्वामिपरियंताम वंदे गुरुपरंपराम। गुरुर ब्रह्मा, गुरुर विष्णूर, गुरुर देवो महेश्वरह, गुरुह साक्षाच्परब्रह्म, तस्मै श्री गुरवे नमह, स्वस्ति तिलकम। अब महंत स्वामि महाराज नरेंद्र मोधी साहक को चंदन और अक्षत से स्वस्ति तिलक करेंगे. अरिही ओम्म, स्वस्तिन इंद्रोड दश्रवाह, स्वस्तिन पूखा विष्ववेदाह, स्वस्तिन स्थारक्षो, अरिष्टनेमी, स्वस्तिनो ब्रहस्पतिर्दधातू कंकन बंधनम् अरिही ओम्म जदा बधनन्दाक्षायना हिरन्य गुशतानीका यसुमनस्यमाना तन्म आबधनामी शतशार दाया युखमानजर दश्तिर्जथा सम्मा अथ संकल्पह अब परंपुजे महंत स्वामी महराज और मानिय प्रदान मंत्री श्री अपने दाया आथ में जलका चमर्च धारन करके इस मंदीर के लोकारपन का संकल्पह करेंगे नमह परमात्मने श्री स्वामी नारायन परभ्रह्म पुरुशोत्त मायतत्सत् अध्यब्रह्मनो द्वितीये परार्धे श्री श्वेतवाराह कल्पे सप्तमे वैवस्वतमन्वंतरे अश्टा वियुशतितमे कलियुगे कलिप्रतम चरने भूरलोके संयुक्तारब अमीरात वर्षे पुण्य भूमव अबुधाबी नगरे अस्मिन श्री बिये पिये स्वामी नारायन हिंदु मंदिरे महा शुबस्थाने अशित्यदिक द्वी सहस्रतमे विक्रमाब्डे मासोत्तमे मासे माघ मासे शुक्ल पक्षे शुबपुण्य तिथव पंचम्याम तिथव बुधवासरे रेवती नक्षत्रे शुबयोगे कौलव करणे सर्वेशु ग्रहेशु यथायथं राशिस्थानस्थितेशु सत्सु प्रकट ब्रह्म स्वरूप महन्त स्वामी महाराजानाम भारत वर्शंष्य मान्य वर प्रदानमंत्री नरेंद्रमोधी महोदयानाम्च सन्निधाव ममतताच आत्मनह एतन्मंदिर ध्वारा विश्वस्मिन संवढधिता शांती सौमनस्य सौहार्द संपादनार्थम भारतिय संस्कृति सुप्रतिष्था हेतवे सर्वेशाम आयुहु आरोग्य आईश्वर्य अभिवृद्यर्थम धर्म अर्थ काम मोक्ष भलप प्राप्यर्थम अक्षर पुरुषोत्तम महाराजह श्री राधा सहितह भगवान श्री कृष्णह पद्मावती सहितह भगवान श्री निवासह श्री सुबद्रा बलभद्र सहितह भगवान श्री जगन्नाथह धर्म शास्त्रा श्री अयप्पा स्वामी श्री गनेश कार्तिकेय पार्वती सहितो भगवान श्री शंकरह श्री हनुमल लक्ष्मन सीता सहितह भगवान श्री रामचंद्रह संकल्प सिद्धि मुर्ती गुरु वर्य शास्त्रिजी महाराज गुरु वर्य प्रमुखस्वामी महाराजव किती भगवत स्वरू पानाम अर्चन वंदन पूजनाख्यं कर्म अहं करिश्ये वैदीक संकल्प के बाद अब वैश्वीक आरती में सम्मेलित होने की क्षण आ गई है यह आरती अभूत पुर्व होगी क्योंकि यहाँ परंपुज्य महंत स्वामी महराजेवं मानिनी अश्री प्रधान मंत्री मोदी जी के साथ विश्व में फैले बिये पियेस के पंदरह सो से अधीक मंदिरों में एक साथ आरती होगी और विश्व में फैले लाखो सत्सेंगिवी अपने घर बंदीर में इसी क्षण आरती की जोद प्रज्वलित करके अबुधाबी में बिराजमान अक्षर पुरुशोत्तम महराज की आरती में सम्मिलित होंगे तो आईए वैश्विक आरती में हम सब सम्मिलित हुए तो आईए वैश्विक आरती में सम्मिलित है तो अईए वैश्विक आरती में सम्मिलित है तो ओबुद्रिमित है थारती में सम्मिल उंद्धाुशोत आरती में सम्मिलित है पुरु शोत्नम परन्यम श्रीधरी सहाजान। कर्कात साथ सर्वतर्ता पर्म मुटि दार्था जै कर्म मुटि दार्था कर्म की कान की तस्तापत पंति करी प्राथा जै ळिश्वां की नार्या तास भावर कि वितास अप्रमरू के पीदि ओ प्रमरू के पीदि सुरद भावर अलोगिक सुरद भावर अलोगिक सावित शुबरी पी जैस्वानि आगान एन दन्यम जीवन तबश ने शुबर अलोगिक सुर नागानि मसलिक सुर्क। सुर्कंद भावर अलोगिक सुर्क्रेश्ट वितास जीवन झादरिन जैस्वामी नाराया जैस्वामी नाराया श्री जगनात भगवान की जै श्री सियावर रामचंद्र भगवान की जै श्री उमापती शंकर भगवान की जै स्वामी श्री ऐयप्पा महराज की जै श्री गुणाति तानंद स्वामी महराज की जै श्री भगत जी महराज की जै श्री शास्ति जी महराज की जै श्री योगी जी महराज की जै श्री प्रमुक स्वामी महराज की जै श्री महंत स्वामी महराज की जै अथ मंत्र पुष्पान्जलिही अब हाथ की अंजली में हम पुष्पा रखेंगे ओम्ध हरिही ओम्म जगनेन यगनमय जन्त देवास्तानि धर्मानि प्रतमान्यासन्ना तेह नाकम्म ही मानह सचन्त यत्र पूर्वे साध्याह संति देवाह ओम स्वामिनारायनाय विद्महे अक्षर पुरुषोत्त माय धीमही तन्नह सहजानन्द प्रचोधयात ओम श्री अक्षर पुरुषोत्त माय भक्त मंडल सहिताय सर्वेभ्यो देवेभ्याष्च इमं मंत्र पुष्पान जलिम समर्पयामी अब माननिय पर प्रदान मंत्री श्री पुष्पान जली के बाद अरपन करने के लिए महन स्वामी माहराज के हाथ में रखे हुए पुष्पो को लेकर माननिय प्रदान मंत्री श्री मुदी जी मंदिर में बिराजमान अक्षर पुर्शोत्तम महराज के समक्ष पधार रहे है और अपनी पुष्पान जली इन वैदिक सनातन मुर्तियों के समक्ष रखकर अभी बंदना करेंगे अपनी प्रार्थना रखेंगे माननिय प्रदान मंत्री श्री आज वसंत पंचिमी के शुब दीन पर अक्षर पुर्शोत्तम महराज के चरणों में अपनी पुष्पान जली समर्पित करके भक्ति अर्ग्य अर्पन कर रहे है ओम श्री स्वामिनारायनायनमह अक्षर पुरुशोत्तमायनमह उष्पान जली समर्पयामी अब महन स्वामि महराज अक्षर पुरुशोत्तम महराज के चरणों में पुष्पान जली समर्पित करने के बाद अब मानिय प्रदान मंत्री श्री मंदिर में बिराजमान भगवान के अवतार स्वरूपो अर्चा स्वरूपो के चरणों में भी पुश्पान्जली समर्पित करने के लिए पदार रहे है सर्वप्रथम रादा कुष्ण भगवान B.A.P.S. के संस्थापक ब्रह्मस औरुप शास्त्री जी महराज एवं जगन्नाज जी के चरणों में माननिय प्रधान मंत्री श्री मुदी जी पुश्पान्जली समर्पित करके अभी वंदन करेंगे आज मंदिर के लोकारपन समारों के अउस्सर पर मंदिर के निर्माता प्रकड ब्रह्मस औरुप महनस्वामी महराज के साथ माननिय प्रधान मंत्री श्री स्पूरुती शवी ले रहे है महनस्वामी महराज ने अभूधाबी में बने इस मंदिर के लिए कहा है कि ये रण में खिला हुआ कमल है तो उसकी ही प्रतीत कुरुती के रूप में कमल से बुना गया कलात्मक हार प्रकड ब्रह्म स्वरूप महंस्वामी माहराज ने माननिय प्रधान मंत्री श्री को पहनाया है और वे अपने आशिरवाद मानिय प्रदान मंत्री श्री की प्रगती एवं यश के लिए दे रहे है अत्यांत उश्मा पूरुन मिलन मानिय प्रदान मंत्री श्री का परंपुज्य महंत स्वामी महराज के साथ उसके अमसाक्षी बन रहे है और अब मान्निय प्रदान मंतरी श्री मंदिर में विराजमान भगवान के आउतार स्वरूपो अर्चा स्वरूपो के चरणों में पुष्पान जली समर्पित करने के लिए पदारे है उम श्री भगवते राधा कुष्णाय नमह पुष्पानी समर्पयामी झाल में नवी नजीमूत समान वर्णं रत्नो लसत कुंडलशो भीकर्णं महा किरिता ग्रमयूर पर्णं श्री राधिका कुष्णमहं नमामे बीए पीए संस्था के वरिष्ठ संथ पुझ्य स्वायम प्रकात्दा स्वामी जी पुझ्य डॉक्टर स्वामी से माननिय प्रदान मंत्री श्री मिल रहे है मंदीर के कलात्मक स्थंभों का दर्शन माननिय प्रदान मंत्री श्री कर रहे है यहां खड़ा हुआ एक-एक स्थंभ आकरशक और अर्थ पूर्ण है कुल मिलाकर 402 स्थंभ यहां बंदीर में खड़े हुए है उस एक-एक स्थंभ पर कुछ न कुछ पौराणिक वैदिक कथावों का शिल्पांकन हुआ है पूम्ष्री संकल्पसिद्धि स्वरूप गुरुवर्य शास्त्री महराजाय नमह पुषपाणी समर्पयामी आज जिन का जन्म दिन है से बीए पीए संस्था के स्थापक ब्रह्म स्वरुप शास्त्री जी महरावयत के चर्णों में माननिय प्रदान मंत्री श्री ने पुष्पान जली समर्पित की ओम श्री ओम श्री सबक्त मंदल भगवत जगन्नाथाय नमह पुष्पानी समर्पयामी अे करो सेुपान, मुष्पान जली समर्फ भा भानाथाय ये odpow環 coloured ओम शेंने ay मुष्पान जली समर्फञाय की मुष्पान जली समर्पशाय ये इते हैं बिए पिए संस्ता के वरिष्ठ संत वरिय पुझिय कुठारी बक्ति प्रियदा स्वामी जी से मानिनिय प्रदान मंत्री श्री मिल रहे है और अब मानिनिय प्रदान मंत्री श्री आये है बे नमुन पिलोल ओफ पिलर्स के पास कुल मिलाकर 14 से स्तंबों से बनाई यह आकरशक स्तंब बारह कारीगरों ने एक साल की मैनस से बनाया है और इस मंदिर के निर्माण में पुरुशार्थ करने वाले संतों से मानिनिय प्रदान मंत्री श्री की मुलाकात हो रही है साथ शिखर बारह सामरण 402 स्तंबों से बना यह B.A.P.S. हिंदू मंदीर अपने आप आकरशक और प्रभावक है ओम श्री पद्मावती श्री निवासाय नमह पुष्पानी समर्पयामी ज्री श्री श्री की मुलाकात हो रही है कर दो कर दो ओम श्री संकल्प पूर्ति स्वरूप गुरुवर्य प्रमुख स्वामी महाराजाय नमह पुष्पाणी समर्पयामी स्वामी जी को माननिय प्रदान मंत्री श्री अपने पिता तुल्य समस्ते थे और अत्यंत घाड अनुराख से स्वामी जी के साथ मानिय श्री मुदी जी संव लगन थे उन्होंने बक्ती भावपुरुक अपनी पुष्पाणी समर्पित की ओम श्री धर्मशास्त्रे अयप्पा स्वामिने नमह पुष्पाणी समर्पयामी ओम श्री मुष्पाणी समर्पित की कि दो हजार उन्निस से इस मंदिर के निर्वान की प्रक्रिया का प्रारंप हुआ था और आज पांच साल में यह बंदिर संपन्न हुआ है उसमें विभिन्न गनाती विभिन्न धर्म विभिन्न देश के सबी लोगों ने कंदे से कंदा मिला कर पुरुशार्थ किया है ओम्श्री सबक्त मंडल सीतारामाय नमह पुष्पाणी समर्पयामी और आप्यों विभिन्न गुरुशार्थ यह ज खुष्पाणी बंदिर सोगशार्थ ज कने वांगों विभिन्न वतमों पर एंदूट वघे। मंदिर के निर्मान में पुरुशार्थ करने वाले योगदान देने वाले सभी को मिलते मिलते मान्य प्रदान मंत्री श्री आगे बढ़ रहे है ओम श्री सभक्त मंदल उमा महेश्वराय नमह पुश्पानी समर पयामी पुश्पानी पुश्पानी झाले समर लगे समरी जड़ाय वाले कि बीए पीएस के वरिष्ठ संथ एवं मंदिर निर्माण में सहयोग देने वाले सभी को मिलते मिलते मान्य प्रदान मंत्री श्री मुदी जी अब मंदिर से बाहर मंदिर की प्रदक्षिना में आ रहे है कि अब मंदिर की प्रदक्षिना रहे है माननी अप्रदान मंत्री श्री मुदी जी मंदिर की हर एक रचना में बहुत ही रस लेकर दर्शन कर रहे है और इस मंदिर की रचना से वे स्वयम प्रसंद दिखाई पड़ते है मंदिर की प्रदक्षिना में भी विभिन प्रकार के शिल्पांकन रस्थापित हुए है जो मुल्यों की प्रेणा देते है उस पर दुरुष्टिपात करते करते माननी अश्री मुदी जी आगे जा रहे है यहां हमें दिखाई पड़ता है कि प्रमुक स्वामी माहराज ने 1997 में अर्बस्तान की मरू भुमी पर जो मंदिर का संकल्प किया था वो ही प्रसंग यहां शिल्पांकन में देखते है अबुदाबी के आभूशन रूप इस मंदिर पर अनेक प्रकार की प्रेणाओं का स्रोत बह रहा है जीश शिखर में जो देवता बिराजमान है उस शिखर की बाहरी दिवारों पर उस अवतार स्वरूपों की लिलाओं का यहां चित्रन हुआ है शिल्पांकन हुआ है उसमें शिव पुराण की कथा यह है, रामायन की कथा यह है महा भारत एवं भागवत की कथाओं का शिल्पांकन है बगवान स्वामी नाराण के जीवन और कार्यकाभिक दिखदर्शन है शिव पारवती के खंड की बाहरी दिवारों पर भगवान शिव जी की कथाओं का जो शिल्पांकन हुआ है उस पर दुरुष्टी पात करके अब मानिय प्रदान मंत्री श्री मोदी जी मंदिर परिसर में एकत्र सभुदाई का अभिवादन जहलते हुए आगे बढ़ते है आज इस मंदिर के लोकारपण समारों पर खुशियों का माहोल पूरे परिसर में पूरे मध्यपुर्व में और पूरे विश्व में चाया हुआ है हम देख सकते हैं कि मंदिर नकाशी से भरपूर है संदेश से भरपूर है प्रेणाओं से परिपलावित है महंत स्वामी महराज ने सही उपमाइस मंदिर को दी है रण में खिला हुआ कमल कमल की तरह संसकार की सावरब संस्कृति की सावरब यह मंदिर फैला रहा है 108 फूट उचा, 262 फूट लंबा और 180 फूट चौड़ा यह मंदिर उसमें कुल मिला कर 30,000 से अधीक पत्थरों का गड़न हुआ है चोटा सा चोटा पत्थर एक किलो से लेकर छे टंद का वजंदार पत्थर भी इस मंदिर में जड़ा गया है ऐसे अधभूत मंदिर का अलोकिक दर्शन उसकी पुरुष्ट भूमी से यहां हम कर रहे है United Arab Arab Emirates के साथ राज्यों का प्रतिनिदित्व करते हुए साथ शिखर यहां संस्कूरूति का सनास्तन संदेश दे रहे है यहां रामावतार की कथाये पौराणिक अयोध्या का दर्शन हमें हो रहा है सैकडो स्वयम सेवकों की लाखो मानव घंटों की सेवा समर्पन भक्ति मानों आज कमल की तरह खिल उठे इस मंदीर में हम देख रहे है स्वाच्य शुद्ध संस्कूरूति मैं संस्कार सभर यह मंदीर परी सर्मे माननिया प्रदान मंतरी श्री मुदीजी सभी रचनाओं को सभी सर्जनों को गहरा से समझ रहे हैं करनाओं शास्त्र महाबारत रामायन, भागवत शीवपुरान की कथाओ का आलेखन, शील्पो के मात्यम से यहा हुआ है. हैंष्या के म defensbased से अधूथ इसलिए कर् science, वेडिर एसे अवोकीacular, शीवफ, पास्त्र मेर्योन, वेडिर उमस्त्र में का बाले अतीलूट और स्वश चूटा वीपुरान की जूब सीर्जिakingों, वेडिर वीपुरान की कथरे श्यर आलेखन,। ढ scripts अन। वीवपुरे, डिऑ ह इंस्टे इंस्टीजिसें, फजय ektटनी इंसट्टीजिसें और hammूर अजैज विल्चोर से करवाने टायान ता थार्म, हाभ हाभने तेस्टेना आपारीज अवाइट एाफ। तेस्टेन devoteны पार्म, कि कि हृदः गूर एफूरीजुर के तेस्टेफी음, प्रिसले comments on the जांने करेंएट एार्मी flux औाम ये मुंदेर और अभर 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 दियुए और बीड़ार चुछा वजए प्रुण हां, प्रिज युनीज, जारव बिज़ाने हमें धने हैं जाहें तो कुंद टुटू प्रिर्श जाहें इस मंदिर के संकल्प करता प्रमुक्स्वामी महाराज अक्सर कहा करते थे परस पर प्रिती बढ़ाए वही धर्म तो आज सचमुच में उनकी ये जो जिवन भावना थी जिवन संदेश था उसके मुताबिक ही ये मंदिर बना है अब मानिय प्रदान मंत्री श्री अभीशेक मंडप में पहुँच चुके है यहाँ हम देखते हैं कि साथ एमिरेट्स के जगों पर से लाई गई वहाँ की धूली यहाँ प्रस्थापित की गई है उसके साथ साथ बगवान स्वामी नाराण से लेकर अभीशेक विधि ही हरि ही उम्म ध्योहु शान्ति रंतरिक्षग्वूं शान्ति ही प्रेथिवी शान्ति रापह शान्ति रोखदया शान्ति ही वनस्पत्या शान्ति रिश्वे दे बाहां शान्तिर ब्रह्म शान्ति ही सर्वग्वं शान्ति ही शान्ति रेव शान्ति ही सामा शान्ति रेवी भगवान के आशिरवाद पाने के लिए अपनी प्रार्थनाओं की परिपूर्ती के लिए और आत्मा की शुद्धी के लिए भगवान की मुर्ती पर अभिशेक करने की भारत वर्ष की प्राचिन परंपरा रही है उसके अनुसार भगवान स्वामी नाराइन की मुर्ती पर जलाभिशेक करके ब्रम्व सरूप गुरु वर्यों के आशिरवाद मान्य प्रदान मंत्री श्री प्राप्त कर रहे है गंगा यमुना और सरस्वती की धारावों पर यह मंदिर मानो बसा है यहां हम अभिशेक मंडग की फर्ष पर देख रहे है अंतसलीला सरस्वती बह रही है और सरस्वती ध्यान का प्रतीक है तो यह नदी भी प्रकाश से जिल मिलाती हमें दिखाई पड़ती थी अभिशेक मंडग की छट पर भगवान मान्य श्री मोदी जी अब मंदिर निर्माण में सहीयोग देने वाले दाताओं से सहीयोगियों से मिल रहे है उनका अभिवादन वेश्विकार रहे है साथ में हम देखते हैं कि अभिशेक मंडग की छट पर भगवान स्वामी नाराण की बाल्यावस्था की शोरावस्था के अनूपम संदेश प्रदचिक्र जो हमें सेवा समर्पन समवादिता की सीख दे रहे हैं वे विद्यमान है अभिशेक मंडग की रचना में भी भारतिय संस्कूरूती और अरेबियन संस्कूरूती के स्थापत्य का तालमेल बहुत ही अच्छी तरह से दिखाई पड़ता है मानो यह अभिशेक मंडप भारतिय संस्कृति और अरेबियन संस्कृति की सम्वादिता का सेतू बनकर यहां दिखाई पड़ता है भगवान स्वामी नारण के विभिन्न चरीत्रों का दर्शन यहां चित्र के माध्यम से हम देख पाते है यह सरस्वती नदी की जाकी हमें हो रही है आज वसंद पंच्वी का दिन सरस्वती पुजा का भी दिन है और देवी सरस्वती ज्यान, सिक्षण और माहिती की देवी है तो वो अंतसलीला गनान का संबंद प्रकाश से है तो यहां हम देखते हैं कि अंतसलीला सरस्वती प्रकाश से आलोकित है वो हमें गनान की प्रेणा दे रही है तो अबुदाभी का यह हिंदू मंदिर गंगा यमुना सरस्वती की दाराओं के तट परमानों खड़ा हुआ है ऐसा हमें मैसूस होता है भारतिय संस्कूरूती और अरेबियन संस्कूरूती का अध्बूत समन्वई अभिशेक मंदब की रचना में हमें यहां दिखाई पड़ता है प्रमुक स्वामी महराज ने 1997 में जो संकल्प किया था कि देश, धर्म और संस्कूरूती एक दूसरे से नस्दिक आये और समवादिता के साथ रहकर सब विश्व में शान्ति लाए प्रमुक स्वामी महराज का यह संदेश अभिशेक मंदब की रचना में उसके सुरूजन में हमें दिखाई पड़ता है यहां अभिशेक मंदब की फर्ष पर इनाटेड एमिरेट्स के साथ जो एमिरेट्स वहां से लाई गई धुली एवं भगवान स्वामी दारान का जन्मस्थान चपईया उसके बाद गुणातितान स्वामी का जन्मस्थान भादरा बगजी महराज का जन्मस्थान महुवा शास्त्री जी महराज का जन्मस्थान महडाव युगी जी महराज का जन्मस्थान धारी और प्रमुक स्वामी महराज का जन्मस्थान चांसत से लाई गई और महन स्वामी महराज का जन्मस्थान जबलपूर से लाई गई प्रासादिक धुली भी यहां प्रस्थापित हुई है और यहां यह जो B.A.P.S. हिंदू मंदिर यहां बना है यह मंदिर की समुरचना और यह मंदिर की पुर्ण माहीती देता हुआ यह सुन्दर शिला लेख हम देख रहे है बन्दिर निर्मान का पूरा क्रम इस अभी लेख में अंकित है गंगा नदी उसका दर्शन करते करते मान्य प्रदान मंत्री श्री आगे बढ़ रहे है यह नदी आज दियों से जल्ब मिला रही है यह नदी आज दियों से जल्ब मिला रहे है इस मंदर के निर्मान में अपना पूरुषार्थ यह है इन मेहनत कर्मियों ने यहां इस मंदिर के निर्माण में अपना पुरुशार्थ दिया है इन सभी को मान्य प्रदान मंत्री श्री बोदी जी देखते देखते आगे बढ़ रहे हैं हमारी संस्कृती ने पहले से संदेश दिया है वसुदेव कुटुम्बकम का पूरा विश्व हमारा परिवार है तो अब मान्य प्रदान मंत्री श्री यह मंदिर यह जो वसुदेव कुटुम्बकम का संदेश प्रसारित कर रहा है तो अपने हाथ में आउजार लेकर वसुदेव कुटुम्बकम का संदेश मान्दिय प्रदान मंतरी श्री पत्थर पर अंकित कर रहे है भारत की भव्य भावना को मान्दिय प्रदान मंतरी श्री अपने हाथ में आउजार लेकर प्रस्तर पर अंकित कर रहे है और मंदिर निर्माण में सहयोग देने वाले कारिवाहो कोको भी वे अत्यंत प्रसंता से मिल रहे है मान्दिय प्रदान मंतरी श्री आज अत्यंत उच्साइत है वे स्वयम सामने से अपने हाथ में आउजार लेकर भारतिय शास्त्रों ने बैहाया हुआ वसुधेव कुटुमबकम का संदेश आज प्रस्तर पर अंकित कर रहे है माननिय प्रदान मंतरी श्री अबुदावी के मिनिस्टर आफ टॉलरंस के अध्यक्ष माननिय महोदै श्री आदरणिय शेख नयान मबारकल नयान से मिल रहे है और अपनी खुशी व्यक्त कर रहे है अबुदावी के माननिय मंतरी श्री भी मोदी जी को अत्यंत आदर से आवकार दे रहे है The Prime Minister is now meeting more of our volunteers and key contributors who have been involved in the creation of this mandir from its inception to its completion. अज़ किल कर दो, के दो और्यбыborい ने जब पनोका कर सकती कर दो, भ्या सकती की, जिस आसे को देन में गाते हैं, के दो है अलिये ऑिर पनी बादिना ने पोरेश euro की अंतिती है, मंदिर दर्शन का क्रम संपन्द करने के बाद अब मान्य प्रदान मंतरी श्री आज के लोकारपन समारों की विशिष्ट सभा की और जा रहे हैं हम भी उस सभा में सम्मेलित होने के लिए मान्य प्रदान मंतरी श्री के साथ ही जाएंगे लेकिन उससे पुरुव आये इस मंदिर के लोकार पणुकेर हुए विभिन्द कार्यक्रमों का हम आस्वात प्राप्त करें लेकिन आस्वात प्राप्त करें it is my wonderful experience. I coming from Australia all the way to attend this great function. This is how we show devotion to God, and we'll be offering a manika to God, and that will go into a mala which will be on God Himself. So, this really was something very interesting to me. The bhakti tula was actually felt because there was so much of emotion of love. We felt love. The samarpan we did must have been very small, but the love that we experienced was immense. And that was absolutely a very unique experience. Like, I felt that I had given my wife in the world of Thakurvi, and that was absolutely amazing. God always has to keep us in front of the Lord, and Swami always has to keep us in front of the Lord. When we are in front of the Lord, our life will be balanced. This is our Sikha. The Sikha The Sikha The Sikha The Sikha झाल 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 माहोल बयानी किया जा सकता झाल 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 झा I saw the Sikhs over here, I saw South Indians over here and all of them coming together for this particular event of harmony it is said whenever God sits, the rain God always comes to welcome them so today we had that feeling that God has really sat here in the Mandir at the Mandir, this is a Sattvic dining court known as the Orchard this is a dining court that not only nourishes people, but it preserves the environment here, every single chair, table and bench has been recycled from the wooden crates that has brought the Mandir stones to the UAE in the Mandir as you ascend the steps, there are 96 bells which symbolize the 96 years which Pramukh Swami Maharaj lived on this earth as you walk to the Mandir, the sounds of these bells remind us of the life he lived in service for others, for humanity and for harmony music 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो in this ma Commeल there are three rivers brought from the three most holiest rivers of India गंगा, यमुना, and सारस्वती. These rivers embrace the mandir, and out of that nexus of energy, this mandir rises to be the spiritual oasis for global harmony. Children from around the UAE and the world have come together with their small hands and even bigger hearts to paint motivational messages on hundreds of stones, transforming them from stones into tiny treasures, which will inspire this generation and the next to live a more value-based life. We have used heat resistance nanotiles and heavy glass panels merging both with the traditional aesthetic stone structure with the modern-day functionality. Every step from advanced material to overcoming timeline exemplifies team dedication. Three kilometers of water features carrying 130,000 gallons of water enter the complex from the eastern boundary and flows all the way to the western boundary. The installation of MEP and ELV systems is completed. Presently, we are in the state of testing and commissioning of the equipment and obtaining the authority approvals. We have already installed around 1,500 kilometers of cables and wires, 20,000 square meters of... This is thousands of years of culture and human creativity and human wisdom and human faith, which is encapsulated in the expression of a temple. The real change is when different cultures deal with each other more respectfully, more equally, more fairly. And for me, that is an important expression of that, what we call rebalancing. I would take an enormous amount of, you know, for me, personal fulfillment at seeing this. It's really a piece of art. And this is a place of worship, whereas the whole people who are in the UAE will come and pray. Opening this temple in Abu Dhabi, people coming from all around the world to see the story which has been crafted on the building from different culture, from different country stories, it gives you that feeling of harmony and peaceful. I have to say that this is the symbol of harmony that will stand the test of time for thousands of years into the future. This is the place for humanity. A place of wonderful craftsmanship. This is actually once in a millennia. It's a temple of humanity. A symbol of harmony of different cultures, communities coming together and it's a symbol of faith. It's just one word. It's just beautiful. Beautiful. I think this is not just a structure but a testament, a testament to peace, to tolerance, togetherness, harmony, celebration of so many cultures. It is a testament to the preservation of true Hindu values, stories that my grandmother told me are coming alive to the carvings across the temple in such beauty. I believe that this is the true legacy that we will leave behind for our children and their children and their children to follow. One day, like people travel from all over the world to all the beautiful temples of the world, I'm sure they will come and travel here to see this jewel emerging in the desert shining so beautifully as a beacon of peace and where there is peace there is prosperity. There is love. If I had to symbolize in stone what would love look like then I think this is the ultimate symbol. When I travel around the temple with my son and he gets to see stories from the Ramayana, from the Upanishads, from Arabic culture, from English culture, fables, folklore, with great moral values all the way from, you know, from Bharat to a tribe of Eskimos. Even they have some beauty to share. Even they have some beautiful lessons that our children can benefit from because truly when they come here they become children of the world. they have received as a blessing from all these ancient tales carved in stone to be remembered forever. This temple features eight murtis that are eight feet long representing eight values that this mandir is founded upon. Purity, charity, peace, knowledge, faith, compassion, truth, and unity. and these values are what the mandir is founded upon which will help civilizations, countries, and cultures come together and prosper. As we welcome His Holiness Mahan Swami Maharaj, the Honorable Prime Minister of India Shri Narendra Bhai Modi and His Excellency Shri Mayan Mubarak Al Mayan, let us all rise, give them a round of applause and a warm welcome, and let us all remain standing as we all jointly join in the anthems of the two great nations of India and the United Arab Emirates. Vyreel Shri Narendra level झाल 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 हम अपना स्थान ग्रहन कर लेंगे स्वागतम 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 आज यहां बेटे हुए महानुभावों और दुन्या बर से इस एतिहासिक आउसर के साथ चूड़े हुए कोरोणों लोगों को रिदेशे नमस्कार स्वागतम अबुदाबी में अरब देशों के इस सर्वप्रतम ट्रेडिशनल हिंदू मंदीर बीए पीएस हिंदू मंदीर के एतिहासिक लोकारपन समारों के अउसर पर आप सभी का हारदिक स्वागत है स्वागतम आज विक्रम समथ 2080 माग शुक्ल पंचमी वसंत पंचमी का मागलिक दिन है उसी तरह एरेबिक केलेंडर के अनुसार पवित्र रामदान से ठीक पहले मेहने की शाबान की तिस रीती थी है आज की इस पवित्र यूती इस पवित्र यूती के अवसर पर इस पवित्र भूमी पर जहां भागिरती गंगा मया बहती है यमुना और सरस्वती बहती है और एक प्रयाग तीर्थ खड़ा हुआ है वहां हम एक मिलेनियल मॉमेंट के साक्षी बन रहे हैं हमारे लिए ये बड़े गौब्रव और सम्मान और आनंद का भिशह है कि भारत के यश्यस्वी प्रदान मंत्री आधरणिया श्री नरेंद्र भाई मोधी जी और युनाइटेड आरब एमिरेट्स के प्रेसिडेंट माननिय शेक महमद बिन जायद अलनयान की और से पदा रहे हुए सम्मानिय टॉलरंस मिनिस्टर आधरणिय शेक नहयान बिन मुबारक अलनयान परंपूज्य महानसंत विबूती विएपे संस्था के गुरुहरी परंपूज्य महनस्वामी महाराच की पावन उपस्तिती में इस अवसर को अलंकृत कर रहे हैं स्वागतम माननिय प्रदानमंत्री जी, इस अउसर पर एक सम्माननिय मुख्य अतिती के रूप में ही यहां उपस्तित नहीं है, बलकि एक ऐसे व्यक्ति के रूप में यहां पधारे हुए हैं, जिन्होंने स्वयम इस मंदिर के निर्मान में अपने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई ह इसलिए जिन्होंने इस मंदिर का संकल्प बीज बोया था, ऐसे संतविभूती परम पूज्य ब्रह्मसरु प्रमुक स्वामी महराज के पवित्र स्मरण के साथ, उनके अनुगामी एवं इस मंदिर के प्रना मुर्ती परम पूज्य महंत स्वामी जी महराज के चरणों में बंदना के साथ मैं पुझे ब्रम अविहारी स्वामी जी से निवेदित करता हूं कि वे माननिय प्रधानमंत्री जी एवं माननिय शेक नहयान बिन मुबारक अलनहयान का हार्दिक स्वागत करें और इस स्वपन को साकार करने में अगरिम भूमिका निभाने वाले आदरनिय प संत्र के प्रति अपनी कृत अग्यता प्रकट करें जोड़दार तालियों से हम स्वागत करें अगर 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 यह सासराब्दी किक्षण मिलेनियल मॉमेंट आज की सवसर पर बीए पीए से स्वामी नारायन संस्था के अंतर रश्ट्रिय सेयोजक परम पूज्य इश्वचरन स्वामी जी से विनम्रनिवेदन कि वे इस समाहरों में अपने संबोधन का लाब दें जिनके अथक प्रयासों एवं मार्गदर्शन ने इस मरू भूमी मे कमल के फूल तुले इस मनोरम्य मंदिर को खिलाने में एहम बोमी का निबाई हैं आएए सुने परम पूज्य इश्वचरन स्वामी जी को गुरुहरे पुज्य महंस्वाई महराज प्रमादरनिय भारत के वड़ा व्रधान श्री नरिंद्र भाई प्रमादरनिय श्रीक नहान साहिब और यहां उपस्थित सब श्रेष्थियो आज का दिन बहुत पवीत्र है क्योंकि वसंत पंचमी का शुप दीन है इस दीन पर हमेरे जो गुरु शास्त्रीजि महराज जिनों ने बी ए पिए स संस्ता की स्थापना की उनका यह जन्मदीवस भी है तो योग शास्तेजी महराज और बाद में योगी जी महराज और बाद में प्रमुक्स्वाई महराज और आज महंस्वाई महराज उनकी निश्रा में बीए पीए संस्ताका मने सर्व विश्व में यह जो अध्यात्मिक और सामाजिक सेवाकारिय है वो चल रहा है आज के उसर पर आप सब मानुफाव और यहां के सबरिष्ट नितागन और सब ससंगी भक्तजन जो भी देश-विदेश से आए है, अमरीका से आए है, यूके से आए, आस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड, आफ्रिका से आए है, सब भक्तजन उनका हम स्वागत करते है क्योंकि आप दूर-दूर से इस हुब अवशर पर यहां मंदिर की प्रतिष्ठा का उसर पर आप सब यहां बक्तिभाव से पधारे, तो आपको बहुत धन्यवाद है, और आज इस अवसर पर अपने हादरणिये वड़ा प्रदांग श्री नरेनरभाई मोदीवी भारत से अवसर पर यहां पधारे, क्योंकि नरेंद्र भाई की बहुत इच्छा थी कि यहां भारतियों के लिए एक बहुत अच्छा प्राऄतना स्थटल बने, माने वाने, अच्छा मंदीर बने, जहां सब देवा का दरशन हम प्रेम से कर सके, हम सब का दरशन करके, प्राउरतना कर सके खास करके अपनी जो आने वाली पेड़ी है अपने सब जो बच्चिय है उसके लिए यह मंदिर की बहुत आविश्यक्ता है क्योंकि जो यहां रहते हैं यहां आगे मनें पढ़ते हैं सब कुछ करते ठीक है अच्छा है लेकिन साथ-साथ अपना जो भारतिय धर्म और सं समस्कार जो है उनका लाव यह मंदिर में सब को मिलने वाला है तो यह यह लाव से कोई बंचित न रह जाए यह भी बहुत आवश्यक है तो आज यह सवसर पर हम सब महनुभाव और आप सब हामत्रित महमान गन यहां पधारे हैं आप सब का हम हारदिक स्वागत करते हैं और बगवान स्वामी नाराइण और हमेरे गुरू शास्तेजी महाराज प्रमुक्स्वामी महाराज मौन स्वाइश से परात्ना करते हैं कि आप सब को बहुत आशीरवात दें क्योंकि आप सब का भी माने जीवन में यह सब जो सुख है शांति है आननद है अच्छी तरह से हम सके यह मंदीर है मंदीर का अर्थ यही है जो मन जहां अपना मन स्थीर होता है वही मंदीर है जहां अपना मन शांत होता है वही मंदीर है जहां अपने को धिरज श्रद्धा आधिक जो सद्गून है वो प्राप्त होते हैं खास करके most positive vibrations we get in this temple and this temple is the big source of positive vibrations so yeah aap sab joe yaa rehte hai sabko baut laab milega aur mananiya narendra bhai hei nai baut ta aapne liye ya seog dya ki haa is bhoomye par aysa divya mandir auria sabhasthal aur bhi bhoot yaa pradati satsang ki bhakti ki sab chale ghi arusau joh aapne bade bade baode ote hai ramnohumi janma strami shivradri omia baat achi tarse manaiya jata hai anikut ka का उस्सव बहुत अच्छी तरह से मनाया जाता है तो आप सब को यह सब जो उस्सव है उसमें खास पधार कर यह सस्तंग का बक्ति का लाब लेने का अमंद्रन है और सब का हम हार्दिक स्वागत करते है जैस स्वामी नहराएंड बहुत बहुत तन्यवाद परमपुजे इश्वर्चन स्वामी जी का जिन्होंने प्रेरक संबोधन किया सन 1997 में परमपुजे प्रमुग स्वामी जी महराज ने जब इस मंदीर का संकल्प बीच बोया था उस एतिहासिक ख्षान से लेकर आज तक इस मंदीर की यात्रा के जो सहभागी रहे हैं और परमपुजे प्रमुग स्वामी जी महराज और परमपुजे महन स्वामी जी महराज की आग्या से पिछले कई वर्षों से जो गल्फ कंट्रीज में बीए पीए से स्वामी नारा एंड संस्था की गतिवितियों का समवहन कर रहे हैं ऐसे पूजय ब्रमवियारी स्वामी जी से निवेदन की वे अपने संबोधन का लाब दें पूजय ब्रमवियारी स्वामी जी ने इस मंदिर की निर्मान में अहम भूमी का निवाई है वो इस चमतकारी कहानी के हर पड़ाव के नौकिवल साक्षी रहे हैं बल्कि उसके साज़ेदार भागीदार रहे हैं उनसे नौरोध विया अपने संबोधन का लाब दें जिनका अभीशे है अमिलेनियल मॉमेंट पूजय ब्रमवियारी स्वामी जी पूछे हैं in the Divine Presence of Bhagawan Swaminarayan and the Divine Presence of the Great Avatars incarnations who have blessed this earth and who have promoted the ideals of Sanatana Dharma also in the most revered presence of my guru Pramukh Swami Maharaj Guru Mahan Swami Maharaj and all the great saints and seers who have reached out to us to convey their prayers and blessings to all of us present here on this day of inauguration I also reach out completely overwhelmed by the personal love, the attitude, the care and commitment of a leader par excellence, the most beloved prime minister perhaps that India has ever had. Mr. Prime Minister, he has not come here, he has not come here to inaugurate the mandir. He has come here to be a part of the mandir as he was doing darshan around the mandir. He did it so elegantly, so spiritually, so gracefully that I thought he could become an ideal pujari of all the murtis. What respect! And this is something that's coming out from my heart because he's a leader who is the architect of the ideal Bharat that we have. He is a leader who is valued not just by his words but by his wisdom. A leader not just valued by his work but by his values. And I also want to tell you we have to agree that he has a little bit of charisma but a leader who is more valued for his character than his charisma. These are the leaders that we need in the world. I also want to emphasize the fact that he's here today for a reason. Because he's a very much part of this entire journey that we have begun. But the third most important leader here is His Excellency Sheikh Nahyan. Who doesn't know Sheikh Nahyan? And I want to tell Mr. Prime Minister Narendra Bhai that if anybody is trying to understand the meaning of harmony and tolerance, just look into the heart of His Excellency Sheikh Nayyan. Today as I stand before you, it is all like a dream. And I'm being very honest and I confess to you that more than a thousand people told me that Swami building a mandir in Abu Dhabi is a dream. Well, what's wrong in dreaming the dream we have achieved it today? So was landing on the moon just once a dream. And so is sending Mangalayan to Mars just a dream. But if you dream one day, you will. But if you stop dreaming, you stop living. And if there is a place on this earth, if there is a place on this earth where all the dreams of man and humankind have found a home, I think Abu Dhabi is the epicenter of harmony. As we celebrate, as we celebrate the inauguration and dedication of the mandir, I think it's more than just a day of inauguration and dedication, it's a day of expressing our gratitude. Gratitude for the generosity of the rulers of this land. First, they gifted 2.5 acres, then 5 acres, then 13.5 acres. And now, because of the intervention and friendship of our Prime Minister, 27 acres of land has been gifted. When they wanted to give the license to all the religious places of Abu Dhabi, His Excellency Dr. Mughir is present. When they wanted to give a license, they particularly chose 001 for this temple because it is going to be a seed crystal. I also feel that the generosity of the rulers is such that it did not just end with gifting a land. Anybody can give a gift. But they created an environment, such an environment that we found comfort. So much comfort that today I want to announce that BAPS has built 1,600 temples across the world, but the finest is in Abu Dhabi. And also, the generosity knew no end. I remember the day that our beloved Prime Minister, it is in 2018, and 10th February, when we were in the Presidential Palace, and the Presidential Palace of Abu Dhabi was opened first time to the visitors to welcome our Prime Minister by His Highness. And when two Sadhus were there, we felt a little uncomfortable. But Modi Sahib, when we came close to you, when we came close to you, if there is a person who can reflect our culture in the true sense, it's our Prime Minister who is taking it across the world. It made us so comfortable, and when we showed the ruler, two temples, one a conventional building. We can do prayers. We can pray to God anywhere. It was a conventional building that we had shown, and the other was a traditional building that would take years to make of stone and figures and figurines. Look at the generosity of the heart of the ruler. He chose the traditional temple and said, if it's a temple, it should look like a temple. That's when I would like to now thank the sincerity and clarity of Modi Sahib. And he told us that when you make a temple, make sure it's founded on Vasudeva Kutumbakam. His heart not only dreams about India, but it dreams about one world, one future, and one family. And more than that, there has been at times at 12 o'clock at night that tells you our Prime Minister works till 12 and beyond. At 12 o'clock at night, he has phoned me and asked me, how is the Abu Dhabi Temple going? He has called us enough times, don't be fooled. He's not just the leader of the macro world. He's also the leader of the micro world. That is why our nation is doing good. So, to that extent, I would also say it's the generosity of the rulers, the sincerity of our Prime Minister, and more importantly, it is the spirituality of His Holiness, Mahan Swami Maharaj. Pramukh Swami Maharaj had said a prayer in 1997 on 5th April that may there be a temple in Abu Dhabi. And may that temple bring countries, cultures, religions, communities closer together. And today, under the leadership of His Holiness, Mahan Swami Maharaj, and the complete helm of our Prime Minister, and His Excellency Sheikh Nayyan, all of them together have led this temple to fruition. People will tell you it's breathtaking. When Akshay Kumarji had come, and I told him that there are places that give you breath, but there are places that take your breath away, he told me that, Swami, I have just caught asthma. This is how beautiful the temple is. I would like to remind the words of His Excellency, Dr. S. Jai Shankar. He had told me that, Swamiji, this mandir is like a Cinderella story. It is a fairy tale that is more real than real. A time will come where there will be legends about the creators. Remember, you may think this is happening in UAE, but the whole world is watching. One man came and told me that these are as important as the pyramids. But somebody told me that, Swamiji, you must have angels around you, otherwise such a temple cannot be done. Well, I want to tell him today that all of you are my angels. Some are donors, some are volunteers, some are well-wishers, some have guided me, some have taken me on their shoulders, and this is how the mandir has been made of seven spires to represent the unity of the seven emirates. Those seven spires have all the Hindu deities to represent the harmony of Hinduism. It has the entire Ramayan, the Shiva Puran, the Kathas of Bhagawan Swaminarayan, Ayyapaji, Jagannathji, and also the Kathas of Tirupati Balaji. All the Kathas have been carved. But more importantly, it is a sustainable temple. Why? Minimum carbon footprint, all the wood that carried the stones has been repurposed and reused to create the food court. Not a single piece of wood has been wasted. Religion has to go forward towards sustainability. And lastly, I would want to say that Mahan Swami in his heart has very often told me that our large-heartedness is the only way forward. Built on Vasudeva Kutumbakam, the whole world is one family. Yatra Vishwam Bhavati Eka Needam, the whole world is one nest. Let noble thoughts come to us from every side. Modi Sahib just told me that there was a time when I showed him the story of Native Americans and of that boy who asked the chief that there are two wolves in my mind. Which wolf wins, the good or the evil? And the chief says, the one that you feed. Modi Sahib told me that before he entered chief ministership, he has spent some time with the Native Americans, having experience of every culture which makes him natural. And lastly, in conclusion, I would want to say that this temple is built by people open to all. Pramukh Swami and Mahan Swami always ask one question. What nationality is the sun? Is it American, British, Indian, Arab? The sun is there for those who want sunlight. It is beyond nationality. What religion is water? Is it Hindu, Muslim, Jewish, Christian? Water is there for those who are thirsty. What color is air? Black, brown, yellow? Air is colorless, universal. What class does earth belong to? Higher, lower, middle? Earth is there for those who want to stand tall and erect and walk. It's universal. And what race does space belong to? The human race? Space is there for those who are curious and want to explore. If all five elements of the world are universal, owned by nobody, enjoyed by everybody, then this temple is the creation of God, owned by nobody, and welcoming and enjoyed by everybody. Thank you, Mr. Prime Minister, for being with us. Thank you, Your Excellency, Sheikh Nayyan, for being with us. Our love and our friendship and our feelings will never be enough to thank you. Thank you again. Thank you, Mr. Prime Minister, for walking us down memory lane and bringing all the moments that have come together to make this miracle in the desert happen. What we're witnessing today, and the celebration today, is in large part due to the generosity, the vision, the heart of the UAE leadership. They have been an integral role in guiding, supporting, and enabling this magnificent spiritual oasis of global harmony. Let us take a moment to truly experience and thereby also show our gratitude for all that the UAE leadership has done for the BAPS Hindu Mandir in Abu Dhabi. His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan's unwavering commitment to tolerance, inclusion and harmony is felt by all citizens of the UAE today. The land upon which the Mandir stands is his generous gift, which will enrich lives for generations to come. The leaders of the UAE have wholeheartedly supported the construction of this Mandir. Through regular meetings, dialogue and visits, the nation's leaders have encouraged and helped the building of the Mandir. Whether it be Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan's visit to Swaminar and Akshaddam, New Delhi, or Sheikh Nahyan Mubarak Al Nahyan's relationship with His Holiness, Mahant Swami Maharaj, it is their respect, friendship and generosity which has generated this home of harmony. Today, the BAPS Hindu Mandir stands as a beacon of the UAE's commitment to diversity and tolerance. The seven spires of this Mandir, representing the unity of the Seven Emirates, and the sands of the Seven Emirates, preserved in the Temple, serve as a tribute to this country and its leaders. To represent those great leaders, we have amongst us a great man who is a friend to many of us here in the audience. He is, of course, known by his title of being the Minister of Tolerance. But truly, his greatest introduction is that he is the friend of all people, the friend of all cultures, a person who opens his heart to all the nationalities that make their home here in the UAE. And therefore, it is my great honour to request His Excellency, Sheikh Nahyan Mubarak Al Nahyan, the Minister of Tolerance, to please address this August Assembly, and for all of us to thank him and the leadership of the UAE for the beautiful nation, preserving tolerance that the leadership has created. Your Excellency, the floor is yours. Your Excellency, the floor is yours. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you for your kind welcome. Much appreciated. Your Excellency, Prime Minister Modi. Your Holiness, Mahan Swami Maharaj. Swami Eswar Sharan. Swami Baram Vahari. Your Excellencies, Ladies and gentlemen, the Indian community in the United Arab Emirates. First, I am honoured to join you this evening to express our great pride in the visit and participation of His Excellency, the Prime Minister of India, the Honorable Narenda Modi. Honorable Prime Minister, welcome to the United Arab Emirates. It is indeed an honour to have you visit our country and to work together to enhance and strengthen our great relations. We are proud to welcome you as a great friend, as a representative of a great and friendly country, India. Your visit to the UAE is a clear indication of the depth of the friendship, trust and cooperation that has long existed between India and the United Arab Emirates and has been strengthened gaily by Your Excellency. Thank you, sir. On this blessed occasion of inaugurating this impressive temple, we recall your tiring words when you describe the philosophy of your government, together with all progress for all. We also express our great confidence that your visit and your presence here this evening bought well for a future of mutual understanding, cooperation, peaceful pursuit and joint ventures between our two countries. I am also delighted to have the honour of joining everyone this evening in welcoming His Holiness, Mahant Swami Maharaj to Abu Dhabi, and to the United Arab Emirates. He is a renowned global leader whose teachings are a source of speciality, inspiration and joy and peace. When he says, when he says, and I quote, in the joy of others lies our own. He is a powerful advocate for human harmony and brotherhood, as well as wholesome relations that are so essential to maintaining peace and coexistence around the globe. And thank you so much, ladies and gentlemen, for inviting me to join you for the inauguration of this impressive Babs Hindu Mender here in Abu Dhabi. I congratulate all of you on your success in completing this inspiring place of worship. I share your excitement and your hope that the new temple will function as a valuable part of your individual lives, as well as the collective lives of your community. Thank you. I share your optimism that this Hindu Mender will be a great success now and in the future. I also share in your pride that our President, His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, made this land available to the Indian community in Abu Dhabi. One has only to step outside this venue to see further evidence of Sheikh Mohammed's respect and regard for all religious communities in our country. His Highness is dedicated to respecting human rights and ensuring dignity for all who live and work in the United Arab Emirates. With his guidance and leadership, the United Arab Emirates is a tolerant country where people from different places and from different religious and ethnic backgrounds live in peace, harmony and cooperation and with prosperity. My friends, today marks for all of you the beginning of something very special. You will now have a new temple that will serve both as a place of worship and as a community center for all. A building on its own, however, is only stone and mortar. What makes it a community asset is the way you will use it. The new Mender will only come alive with your energy and your vitality. I have no doubt that you will fulfill all of your ambitious plans and that the new temple will further strengthen the bonds within your entire community. I am honored to join you this evening in this spirit of respect and peace. And I commend you all once again for your collective efforts in making Babs Hindu Mender a reality. Once again, congratulations and my best wishes to you all. Thank you. Thank you very much, Your Excellency, for your words of wisdom. Bhaarat's इस परी योजना के शुरूवात से आज तक अटूट और अनमोल समर्थन रहा है। उनकी तुरंदेशीता और समर्पन्ने इस मंदिर की सरजन यात्रा को समृद्ध, सिद्रिट और सफल बनाए है। आए इसके एक जाकी करें एक सुर्थी वीडियो के मात्यम से। आए इस थाए इस प्रॉद्ध, भर्किया समुधाय के लिए इस मंदिर के लिए जगादेने का बनाए है। ये समाशों करोर देश्वाथियों का सम्मान है। सब्सक्राइब अखरिप्सेट प्राइब। सद्वावना के सेतू के रूप में हम उस परंपरा में पने बड़े हैं जहां मंदीर ये मानोता का एक माध्यम है होली प्लेस हुमेनिटी का और आर्मनी का एक केटलिक एजन्ट है और मज़े विश्वास है कि स्थापत्य की दृष्टी से आधुनिक टेक्नलोजी की दृष्टी से मैसेजिंग की दृष्टी से ये मंदीर अपने आप में अनोखा तो हो गई होगा लेकिन विश्व समुधाय को वसुधै उकुटम कम जिस मंत्र को हम जी है उस मंत्र का अनुभव कराने का भी और इसके कारण धारत की एक अपनी पहचान भी बनाने का एक माध्धम बनेगा अपने का वहचान भी और इसके का बनाने कि एक ऑनी खाण से लिए लुटा है, आप में शुधैंधो कर दो खेया, अबल क्रेंड, वेकुटम्ने मुट्सिंग से अनुटम्टी टुटम्निस्टन अपना का पनाने का एक चाण भी अपना गी का एक अबदू अनुट मुटि पर देक्ता सुनी का मयद्या ये अन्हेराइश है घे अनलिश तरस्टेम स्वाम प्रवर्च के स्वाbank प्रूप्स व्रवयर कि निंपर की कती है और अब अउसर है हमारे लूक लाड़ले यश्रश्री सम्मानिय प्रदान मंत्री श्री नरिंद्रबाय मोदी जी के प्रेरक संबोधन का जिन्होंने भगवान श्री राम लला से लेकर भगवान श्री रामेश्वर तक भगवान श्री काशी विश्वेश्वर्ष लेकर भगवान श्री महा कालेश्वर तक सनातन संक्रिती के इतिहास का एक सुवर्ण प्रिश्ट संजोया है विकास के नई भाग्य रेखा खीच कर जिन्होंने भारत के स्वरणिम इतिहास का नूतन अध्याई रचा है और केवल भारत को ही नहीं बलकि पूरे विश्व को एक ऐसा समर्थ नेत्रित्व दिया है जिसकी आज विश्व को बहुत जरूरत है और यहां उन्होंने ना केवल दो देशों के बीच बलकि दो संस्कृतियों के बीच एक सुद्रड सेतु की वुमिकानी भाई है माननिय प्रदान मंत्री जी आप से नमबर अनुरोध कि आप अपने प्रेरक्ष संबोधन से इस एतिहासिक अवसर को अलंकरित करें माननिय संमाननिय प्रदान मंत्रिशी नरिंद्र भाई मोधी जी स्री स्वामिना जयते एक्सलेंसी सेख नायन अलमबारक पुझ्य महंत्र स्वामिजी महराज भारत युएई और विश्व के विभिन्न देशों से आये अतिदिगां और दुनिया के कौने कौने से इस आयोजन से जुड़े मेरे भाईयों एवन बहनों आज उनाइटेड अरब अमेरात की धर्ती ने मानविय इतिहास का एक नया स्वर्निम अध्याय लिखा है आज अबुधावी में भव्य और दिव्य मंदिर का लोकारपन हो रहा है इस पल के पीछे बर्षों की महनत लगी है इसमें वर्षों पुराना सपना जुड़ा हुआ है और इसमें भगवान स्वामी नारण का आशिर्वाज जुड़ा है आज प्रमुक स्वामी जीस्त देव्य लोक में होंगे उनकी आत्मा जहां होगी वहां प्रसन्था का अनुभव कर रही होगी पुझे प्रमुक स्वामी के साथ मेरा नाता एक प्रकार से पिता पुत्र का नाता रहा मेरे लिए एक पित्र तुल्य भाव से जीवन के लंबे कालखन तक उनका सानीद्य मिलता रहा उनके आशिरवाद मिलते रहे और शायद कुछ लोगों को सुनकर आस्षिर्य होगा कि मैं CM था तब भी PM था तब भी अगर कोई चीज उनको पसंद नहीं आती थी तो मुझे इस पर्स्ट सब्दों में मारदरुशन करते थे और जब दिल्ली में अक्षरधाम का निर्मान हो रहा था तो उनके आशिरवाद से मैं सलाने स्कारकम में था तब तो में राजनिती में भी कुछ नहीं था और उस दिन मैंने कहा था कि गुरू कि हम बहुत तारीप तो करते रहते हैं लेकिन कभी सोचा है कि किसी गुरू ने कहा कि यमना के तठ पर अपना भी कोई स्थान हो और प्रमुक स्वामी महराज ने अपने गुरू की उसे इच्छा को परिपूर्ण कर दिया था कि आज मैं भी कि उसी एक स्विश्य भाव से यहां आपके सामने उपक्ति कि आज कि आज कि प्रमुक स्वामी महराज का सपनों हम पूरा कर पाये हैं कि आज कि वसंद पंचमे का पवित्रत्योहार भी है कि पुझ्य साथ्रीजे महराग की जन्म जैन्ति भी है यह वसंद पंचमी यह परव मा सरस्वती का परव है मा सरस्वती यानि बुद्धी और विवेक की मानविय प्रग्या और चेतना की देवी कि मानविय प्रग्या ही है जिसने हमें सहयोग, सामंजस्य, समनवय और सवहार्द जैसे आदर्शों को जीवन में उतारने की समझ दिये मुझे आशा है कि मंदिर भी मानवता के लिए बहतर भविश्य के लिए बसंत का स्वागत करेगा कि मंदिर पूरी दुनिया के लिए साम्परदाइक सोहार्प और वैश्विक एकता का प्रतीक बनेगा भायों और बहनों युए के मिनिस्टर अब टॉलरंस इस एक्सलेंसी से नायान अल मुबारक यहां विशेश तोर पर उपस्तित है और उन्होंने भाव भी जो व्यक्त किये जो बाते हमारे सामने रखी है वह हमारे उन सपनों को मजबूत करने का उनके शब्दम उन्होंने वर्मन किया है मैं उनका आभारी हूँ साथवेश मंदिर के निर्मान में व्यकी सरकार की जो भूमिका रही है उसकी जितनी तारीप की जाएं उतनी कम है लेकिन इस भव्य मंदिर का स्वप्न साकार करने में अगर सबसे बड़ा सहयोग किसी का है तो मेरे ब्रदर His Highness सेख मौमद बिन जायत का है कि मुझे पता है कि प्रसिडेंट अप यही की पूरी गवर्मेंट ने कितने बड़े दिल से करोड़ों भारतवास्यों की इच्छा को पूरा किया है और उन्होंने सब स्वियान है एक सो चालीश करोड हिंदुस्तानियों के दिल को जीत लिया कि मैं इस बंदिर के विचार से लेकर एक प्रगार्थे प्रमुग स्वामी जी के स्वपन से लेकर के स्वपन बात में विचार में परिवर्तित हुआ याने विचार से लेकर इसके साकार होने तक पूरी यात्रा मैं इससे जुड़ा रहा हूं यह मेरा सबसे बड़ा सववाजे और इसलिए मैं जानता हूं कि हीज हाइने सेक मुहमद बिन जायत की उधारता के लिए धन्यवाद यह शब्द भी बहुत छोटा लगता है इतना बड़ा उन्होंने काम किया मैं चाहता हूं उनके इस व्यक्तित्व को भारत यही रिष्टों की गहराई को केवल यही और भारत के लोग ही नहीं बलकि पुरा विश्व भी जाने मुझे आद है जब मैं 2015 में UAE में यहां आया था अतम मैंने ही जाइनेश शेक महुमत से इस मंदिर के विचार पर चर्चा की थी मैंने भारत के लोगों की इच्छा उनके सामने रखी तो उन्होंने पलक जपकते ही उसी पल मेरे परस्ताव के लिए हां कर दिया उन्होंने मंदिर के लिए बहुत कम समय में इतनी बड़ी जमीन भी उपलप्त करवाई यहीं नहीं मंदिर से जुड़े एक और विशे का समाधान किया मैं साल दो रज अठार में जब दोबारा विए ही आया थो यह संत्तों ने मुझे जिसका ब्रह्म वेरी स्वामी जी ने अभी वर्णं किया मंदिर के दो मोडल दिखाए एक मोडल भारत की प्राचीन वैदिक शैली पर आधारिक भवे मंदिर का था जो हम देख रहें दूस दूसरा एक सामाने सा मॉडल था जिसमें बाहर से कोई हिंदू धार्मिक चिन्न नहीं थे संत्तों ने मुझे कहां कि यही कि सरकार जिस मॉडल को स्विकार करेंगी उसी पर आगे काम होगा जब यह सवाल ही हैने से मोहमत के पास गया तो उनकी सोच साफ एकदम साफ थी उन मंदिर बने वो अपने पूरे वैभव और गव्रों के साथ बने हैं वे चाहते थे कि यहां सिर्म मंदिर बने ही नहीं बलकि वो मंदिर जैसा दिखे भी साथ वे चोटी बात नहीं है बहुत बड़ी बात है यहां सिर्फ मंदिर बने ही नहीं लेकिन वो मंदिर जैसा दिखे भी भारत से बंदूत्व की यह भावना वाकई हमारी बहुत बड़ी पूंजी है अम इस मंदिर के में जो भव्यता दिख रही है उसमें इस हाइनेस सेख मुहमत की विशाल सोच की भी जलक है अब तक जो यही बुर्ज खलीफा फ्यूचन मुजियम सेख जायद मज्जीद और दूसरी हाइटेक बिल्निंग के लिए जाना जाता था अब उसकी पहचान में एक और सांस्कूरतिक अध्याय जुड़ गया है मुझे विश्वात है कि आने वाले समय में यहां बड़ी संख्या में सरदालू आएंगे इससे यही आने वाले लोगों की संख्या भी बढ़ेगी और पीपल टू पीपल कनेक भी बढ़ेगा मैं पूरे भारत और विश्व भर में रहने वाले करोड़ों भारत वास्यों की और से प्रेजिडेंट हीज हाइनेस सेख महमत को और यही सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं मैं आप सब से प्रासना करता हूं हम सब यही के प्रेजिडेंट को यहां से स्टेंडिंग ओविशन दे भासना करता हूं हाँ बाद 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 देन वा मैं युएई के लोगों का भी उनके सहीयोग के लिए रजय से आभार व्यक्त करता हूँ साथियों भारत और युएई की दोस्ति को आज पूरी दुनिया में आपसी विश्वास और सहीयोग के एक उदारण के रुप में देखा जाता है खास कर बीते वर्षों में हमारे सम्मंधों ने एक नई उंचाई हासिल की है लेकिन भारत अपने इन रिष्टों केवल वर्तमान संदर्व मैं ही नहीं देखता हमारे लिए इन रिष्टों की जड़े हजारों साल पुरानी है अरब जगत सेंकडों वर्स पहले भारत और उरोप के बीच व्यापार में एक ब्रीच की भूमी का निभाता था मैं जिस गुजरात से आता हूँ वहां के व्यापारियों के लिए हमारे पुर्वजों के लिए तो अरब जगत व्यापारिक रिष्टों का प्रमु केंद्र होता था सब्यताओं के इस समागम से ही नई संभावनाओं का जन्म होता है इसी संगम से कला साहित और संस्कृति की नई धारा ही निकलती है इसलिए अबू धावी में बनाई ये भव्य मंदीर इसलिए इतना महत्वपून है इस मंदीर ने हमारे प्रातिन रिष्टों में नई संस्कृति उर्जा भर दी है साथियों अबू धावी का ये विशाल मंदीर केवल एक उपासना स्थली नहीं है ये मानवता की सांजी विरासत का शेर्ड हैरिटेज का प्रतीक है ये भारत और अरब के लोगों के आपसी प्रेम का भी प्रतीक है इसमें भारत युए के रिष्टों का एक आध्यात्मिक प्रतिम्म भी है इस अध्भुत निर्मान के लिए मैं बीए पीए संस्ता और उनके सदस्यों की सरहाना करता हूं हरी भक्तों की सरहाना करता हूं बीए पीए संस्ता के लोगों द्वारा हमारी पुझ संतों के द्वारा पूरे विश्व में मंदिर बनाए गए हैं इन मंदिरों में जितना ध्यान वैदिक बारिक्यों का रखा जाता है उतनी ही आधुनिक ताभी उसमें जलकती हैं कठोर प्राची नियमों का पालन करते हुए आप आधुनिक जगत से कैसे जूर सकते हैं स्वामि नारायन सन्यास परंपरा इसका उदाहरण है आपका प्रबंद काउशल व्यवस्ता संचालन और उसके साथ साथ हर स्रद्धालू को लेकर सम्वेदन जिल्ता हर कोई इससे बहुत कुछ सीख सकता है यह सब भगवान स्वामि नारायन के कुर्पा का ही परणाम है मैं इस महान अवसर पर भगवान स्वामि नारायन के चर्णों मैं भी परणाम करता हूँ मैं आप सभी को और देश विदेश के सभी सरद्धालों को बधाई देता हूँ साथियों यह समय भारत के अम्रत काल का समय है यह हमारी आस्ता और संस्कृति के लिए भी अम्रत काल का समय है और अभी पिछले महिने ही अयोध्या में अयोध्या में अयोध्या में बव्यराम मंद्र का सद्यों पुराना सपना पूरा हुआ है राम लला अपने भवन में विराजमान हुए है पूरा भारत और हर भारतिय उस प्रेम में उस भाव में अभी तक डुबा हुआ है और अभी मेरे मित्र ब्रह्मवेरी स्वामी कह रहे थे कि मोदी जी तो सबसे बड़े पुजारी है मैं जानता नहीं हूं मैं मंदिरों की पुजारी की योगता रखता हूं या नहीं रखता हूं लेकिन मैं इस बात का घर्वन उभव करता हूं कि मैं मा भारति का पुजारी हूं पुजारी हूं परमात माने मुझे जितना समय दिया है उसकी हर पल और परमात माने जो शरी दिया है उसका कां कां सिर्फ और सिर्फ मा भारती के लिए है एक्सोचारीश करोर देश्मासी मेरे अराध्य देव हैं और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ साथियों आयोध्या के हमारे उस परम आनंद को आज अबू धाबी में मिली खुशी की लहर ने और बढ़ा दिया और मेरा सवभा कि है कि महले पहले आयोध्या में भव्य सिर्फ राम मंदीर और फिर अब अबुधावी में इस मंदीर का साक्षी बनाएं साथियों हमारे वेदों ने कहा है एकम सत्य विप्रा बहुदावदंती एकम सत्य विप्रा बहुदावदंती अर्फात एक ही इश्वर को एक ही सत्य को विद्वान लोग अलग-अलग तरह से बताते हैं यह दर्शन भारत की मूल चेतना का हिस्सा है इतलिए हम स्वभाव से ही न केवल सबको स्विकार करते हैं बलकि सबका स्वागत भी करते हैं हमें विवीदता में बैर नहीं दिखता हमें विवीदता ही विशेस्ता लगती है आज वैश्विक संगर्शों और चुनोतियों के सामने यह विचार हमें एक विश्वास देता है मानवता में हमारे विश्वास को मजबूत करता है इस मंदिर में आपको पग पग पर विवीदता में विश्वास की यह जलक दिखेगी मंदिर की दिवारों पर हिंदु धर्म के साथ साथ इजिप की हायरोगलीप और बाइबल की कुरान की कहानिया भी उकेरी गई है मैं देखना था मंदिर में प्रवेश करते ही बॉल अफ हार्मनी के दर्शन होते हैं इसे हमारे बहुरा मुस्लिम समाज के भाईयों ने बनवाया है इसके बाद इस बिंडिंग का इंप्रेसिव 3D एक्स्पिरियंस होता है इसे पांची समाज ने शुरू करवाया है यहां लंगर की जिम्मेदारी के लिए हमारे सिख भाई बेन सामने आये है मंदिर के निर्मान में हर धर्म संप्रदाय के लोगों ने काम किया है मुझे ये भी बताया गया है कि मंदिर के साथ अस्तम या मिनारे यही के साथ अमिरात की प्रतीक है यही यही भारत के लोगों का स्वभाव भी है हम जहां जाते हैं वहां के संस्कृति को वहां के मुल्यों को सम्मान भी देते हैं और उन्हें आत्मसाद भी करते हैं और ये देखना कितना सुख़द है कि सब के सम्मान का यही भाव His Highness सेख मुहमद के जीवन में भी साब दिखता है मेरे ब्रदर मेरे मित्र सेख मुहमद बिन जायत का भी वीजन है वी आर आल ब्रदर्स उन्होंने अबुधावी में हाउस अबराम्स फैमिली बनाया इस एक कॉंप्लेक्स में मज्जिद भी है चर्ज भी है और सेंगौग भी है और अब अबुधावी में भगवान स्वामी नारण का मंदीर विवीदता में एक ताके उस विचार को नया विस्तार दे रहा है साथियों आज इस भव्य और पवित्र जगत से मैं एक और खुश कबरी देना चाहता हूँ आज सुबह योई के उपराश्ट पती His Highness शेख महमद बिन राशित ने दुबई में भारतिय समिकों के लिए एक अस्पताल बनाने के लिए जमीन देने की गोशना की है मैं उनका और मेरे प्रदर ही जायरे सेक महमद बिन जायत का रदर इसे आभार व्यक्तर करता हूँ साथियों हमारे वेद हमें सिखाते हैं कि समानों मंत्रह समीती समानी समानम मनह सहचित्रम एशाम अर्थात हमारे विचार एक जुठ हो हमारे मन एक दुसरे से जुड़े हमारे संकल्प एक जुठ हो मानविये एक्ता का यावान ही हमारे आध्यात्म का मुल भाव रहा है हमारे मंदीर इन सिख्छाओं के इन संकल्पों के केंद्र रहे हैं इन मंदिरों में हम एक स्वर में ये गोश्ट करते हैं कि प्राणियों में सद्भाव ना हो विश्व का कल्यान हो मंदिरों में वेट की जिन रुचाओं का पाठ होता है वो हमें सिखाती है वसुधैव कुटमखम अर्थात पूरी पृत्वी ही हमारा परिवार है इस विचार को लेकर आज भारत विश्व सांति के अपने मीशन के लिए प्रयास कर रहा है भारत की प्रसिडेंसी में इस बार जी ट्वेंटी देशों ने वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर के संकल्प को और मजबूत बनाया है आगे बढ़ाया है हमारे ये प्रयास वन ग्रीड जैसे अभ्यानों को दिशाद दे रहे हैं सर्वे भवन्तु सुगिनह सर्वे संतु निरामया का भाव लेकर भारत वन अर्थ वन हेल्थ इस मीशन के लिए भी काम कर रहा है हमारी संस्कृति हमारी आस्ता हमें विश्व कल्यार के इंसंकल्पों का होसला देती ह है भारत इस दिशा में सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंतर पर काम कर रहा है मुझे विश्वास है कि अबुधावी के मंदिर की मानविय प्रेणा हमारे इन संकल्पों को उर्जा देगी उने शाकार करेगी इसी के साथ आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ, बैज भव्य दिव्य विशाल मंदिर को, पूरी मानवता को समर्पित करता हूँ, पुझ्य महन स्वामी के स्री चर्णों में प्रणाम करता हूँ, पुझ्य प्रमुखी स्वामी का पुन्य स्मरन करते हुए, मैं सद्धा पुर्वक नमन करता हूँ, और सभी हरो भगतों को जय स्री स्वामी नारायन। मा भारती के परम पुत्र और मा भारती के परम पुझारी आदरणी अप्रदान मंत्री जी, आपने अपने संबोधन से इस अईतिहासिक आउसर पर हम सबको बहुत-बहुत प्रेरित किया है, हम आपके बहुत-बहुत आबार यह, बहुत-बहुत क्रितग्य हैं। मंदीर का अर्थ है भगवान का घर, जहाँ भगवान का दिव्य निवास है, ऐसा एक परम आध्यात्मिक्ता का स्थान। जी हाँ, परंपुजे महन स्वामी जी महराज, उसी आद्ध्यात्मिकता के एक मुर्तिमन स्वरूप हैं, जिनकी आद्ध्यात्मिकता ने विबन लोगों को एक जुट किया है और इस मंदिर का निर्मान किया है. परंपुजे महन स्वामी महराज, अपने 90 साल की उम्र में भी इस मंदिर के निर्मान के लिए कितने उत्सा से चलगते हैं, उमंग से चलगते हैं, इसके एक अलप जांकी एक वीडियो के माध्यम से करें, बाद में उनके आशिर वचन प्राप्त करेंगे. प्राप्त करेंगे. आशिए ही लोग्या गडियो किते हो बात बेत्टारा हैं, अपने आशिव भिट котор हते हैं. प्रोम प्रेसा को सुन्सोरा है सुन्था कम इन्हीं खरुब इनोरी औान को चांग प्रोप्तिति एग औा इन की सिर्ट एग प्रफड़ को इंद रहीति एग रही बंचना एग एज एग प्राइब ग॑ अने के लिग्जू कर श्याग कि ज्रुड़नी एक न्या कर दें एमास he uplifts minds with the ability to dream and fill hearts with hope amidst the challenges and apprehensions of such a pioneering and uncharted project he has remained the constant source of energy, positivity and strength from blessing the bricks for the foundation to sanctifying the flags at the peak he has infused every moment with devotion and prayer during the foundation stone laying ceremony Mahant Swami Maharaj expressed his vision for the mandir peace and harmony making it possible for him to gift the world with a haven of such values he is a lifelong advocate of harmony striving to unite families and faiths cultures and communities Mahant Swami Maharaj's spirituality and saintliness have created this spiritual oasis for global harmony He has created the countless people of the world who have been inspired and praised the most of the world who have been blessed with the present set of the past seven years in America and have been created by the temple of the holy holy temple and holy temple which have been created by the temple of the holy temple to the temple of the holy temple and the holy temple प्रतिश्ठा की है ऐसे महानसंद विभूति भगवान श्री स्वामी नारायन के छठे आत्यात्मी अनुगामी परंपुज्य महनस्वामी महराज के चरणों में विनंब्र प्रार्थना कि वे हम सब को अपने आशीर वचनों से कृतार्थ करें धन्य करें गुरुहरी श्री स्वामी नारायन बगवान ने जये Today, today the B.A.P.S. Hindu Mandir in Abu Dhabi has been inaugurated. This is both a historic and spiritual occasion. I would personally like to thank the Prime Minister of India, Sir Rajendra Bhai Modi, for his presence here today. His sincerity and commitment has paved the path for this mandir. We have witnessed the love for Pramukhna Imaraj for many years. वर्ष्वते प्रंक्षां साथे जुडे हुएते। I would like to thank Sheikh Mohammed, Bin Zayed, Al-Nayan and the leadership. I would like to thank Sheikh Mohammed, Bin Zayed, Al-Nayan and the leadership. of the UAE for the generosity in gifting this, gifting us the land and the support. वो तो कमाल मुएते बात आप सबने पन ये बात की हुएते। I pray for the good health and that God grants them success, happiness and peace. Pramukhna Imaraj visited the Middle East on four occasions and today his vision and the prayers of our forefathers are being fulfilled and that is what gives us great joy. वो हम को याद दिला रहे हुआ हमार माप दाला के सब को याद करके ये सुनर आवसर मिला है। We are humbled by the devotion and hard work of Ishvachan Swami, Brahmari Swami and the team of Swamis. And how can we forget the love and support of Sheikh Al-Nayan? And how can we forget the love and support of Sheikh Al-Nayan? We are thankful to Rohit Bhai, Jasper Singh, Ashok Bhai and many volunteers and well-wishers for the selfless spirit which has created this mandir. वो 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 बूनना मत वो बूनना मत वो बहुत उनोने पाया में से ये मंदिर उपरला है। Bhagawan, this mandir is like a lotus in the desert. You all agree? You must agree, this mandir is like a lotus in the desert. This mandir is beautiful, but its values are just as beautiful and timeless. It is beautiful and timeless. The mandir is also like a lotus in the desert. The mandir is like a lotus in the desert. The mandir is like a lotus in the desert. Beautiful and timeless. याने वो बढ़ते ही रहेंगे, बढ़ते ही रहेंगे, ये बावना है. ये जब तक दूसरी बात ना आए, ये तक तक ये चलते है. और दूसरी बात भी आए, फिर भी ये तो गलत नही होगा. All those who come to this mandir will experience peace and will be inspired from within. बाहर से तो बराबर है, परांदर से, from within. You'll be, all will be, the person who comes here will experience from within. The B.A.P.S. in Dupandir is a board of love, peace and harmony. Love is based on selflessness. और दो प्रकार के love है. एक तो अपने को कुछ लेना देना भी हो. और दूसरा, selflessness, real love. Real love is this, the love is based on selflessness. Peace is based on, peace is based on faith in God. The more faith, the more firm you are with God. Peace is based on the pure intent of wishing good fathers. वो प्रमुक्साइमारान ने कहा था, के दूसरे का भला में अपना भला. वो इस बात हो रहा है. Harmony can be achieved, when we do not expect harm from others. तूसरे के पास हमें अपेक्षा नही होनी चाहिए, के वो भी हमारे जैसे इच्छा रखे. Harmony can be achieved when we do not expect harmony from others. But instead, when we strive for harmony ourselves, हम कुद के लिए अपना ही कान से, अपना ही हमारे अपने जाद के लिए वो होगा. For that we must ask ourselves, what can I do? What can I say? And what can I think to nourish harmony? Harmony तु बात अच्छी चीज है, परद तो जो हम जो अपने आप से बूले, वो दो प्रकार से कहना है. एक तो जवर्जस्ती बूला, यहने, How do you speak? अप हम कुछ साद बूले, क्याओ, जाओ, that means जाओ, और हम बूले, simply nodding, just nodding, and all thing is all right. क्याओ, क्याओ, यहने हम अच्छा भूले, अच्छा अच्छी भॉना रखे, और यह यह सम्धिद्य को कुब आगे, बलाए वह प्रादना. Harmony is power of God, सच्छी बात, and humility is the way of God. With this understanding, we can serve our humanity. यह दो चीज, दो बाते से हम मान अच्छात को अच्छी तरह से स्यवा कर सके. This mandir is ultimately God's creation. यह बनता यह बनता यह बन गया. यह कोई का इंटेंशन था यह तोड़ा कुछ था, अच्छी तरह पन्याप से बन गया तो वो नच्छी थाढ गया, वो गध्द क्रेशन अच्छी नही तरह से लगए. यह यह पन्याप से लगए तरह से वह बनगया. अधर बुट के लिए और भूदनिश्ट ने रखने कुद्ट के लिए और वुटनिश्ट and finally, we pray for the prosperity of prosperity, progress and peace of both nations and the world. आजी प्राटना करी के भारत अने हुवे ही नखूब जरी कास्ताय, बन्ने देशों कष्णते रहाया बन्ने देशना लोको सुखेताया, अबुदावी नादरी राजा, आने मानिनिश्य मुधिश्यायम को प्रिक्ते करे, आने अधिक नधिक सफड़ता प्रात करताराया एषी प्रात . कि आइसे में आइसे में परम पूज्य परम पूज्य महन स्वामी जी महराज के चरणों में कोटी-कोटी मंदन जिन्होंने अपने आशीर वचनों से हम सब को कृतार्त किया, तन्य किया आज की सवसर पर हम एक विशेश प्रकाशन के उद्गाटन के भी साक्षी बनेंगे एक विशेश पुस्तक के उद्गाटन के साक्षी बनेंगे जिसका नाम है A Millennial Moment, A Mandir in the Middle East, Transforming History and Hearts रिटन बाई विक्रम वोरा, जो प्रसीद जनर्नालिस्ट हैं, लेकक हैं और पब्लिश्ट बाई पैंग्विन ये किताब इस मंदिर की कहानी को एक अलग आयाम से प्रस्तुत करती हैं जिसका फॉर्वर्ड हमारे सम्मानिय विदेश मंत्री डॉक्टर S. जैशंकर जी ने लिखा है तो मैं पुझा ब्रह्म विहारी स्वामी जी से निविदिन करूँगा कि वे इस पुस्त का उद्गाटन परमुजे महन स्वामी जी के करकामलों से करवाएं प्रदान मंत्री जी बहुत अच्छे बूक रीडर हैं बहुत अभीयासी हैं तो प्रफ्वजे महन स्वामी महाराज ने पहली प्रती उनको बहेट दी प्रदान मंत्रीजी का भी बहुत-बहुत आबार अब मैं परंभुजे महन स्वामी महाराज के चड़ों में प्तार्दना करता हूँ कि वे मन्चस्त महानु भावों को इस अफसर पर स्मृती भैट प्रदान करें गुर्वरी मांद स्वामी महराज परम्पुजे मांद स्वामी महराज ने आदर्णिय प्रदान मंत्र जी को सुर्थी भैट प्रण करी और अब आदर्णिय शेख नयांची को प्रण करेंगे सच में आज का अवसर हमारे जीवन का एक ऐसा हिस्सा बन चुका है जो सदा सदा के लिए अमर रहेगा चेरंतन रहेगा आज के इस अवसर के लिए हम परमभुजे महन स्वामी महराज हमारे लोक लाडले यश्रश्वी प्रदान मंत्री आदर्णिय श्री नरिनर भाई मोदी जी और युए युए के समगर राज तंत्र की ओर से हाँ बदारे हुए आदर्णिय शेख नयान सबी के बहुत बहुत आबारी हैं सबी के बहुत दों कृतक्या हैं और इसके साथ हम मंचस्त महनुभावों से नमरनीवे दिन करते हैं कि वे मंच पर से प्रस्थान करें और हम सब प्रचंड ताली नाच से उन सब का अभिवादन करेंगे, कृत अग्यता अभ्यक्त करेंगे, हम सब अपने स्थान पर बैठे रहेंगे, और हमारे लिए अतिन्त आनंद का विशे कि प्रदान मंत्री जी और आदर्निया शीक नयान हमारे बीच आ रहे हैं, तो हम अपना स्थान बनाए लें प्रदान मंत्री जी हमारे बीच से ही गुजर रहे हैं, तो हम सब अपना स्थान बनाए रखें, कृपया हम अपने स्थान पर बेट जाएं, और प्रदान मंत्री का अभिवादन करें, उनका स्वागत सब्कार करें और हम सब अपने को जो दवच दिये हैं, दवच फहराते हुए आदरनी प्रदान मंत्री का अभिवादन करेंगे, दवच लहराते हुए प्रदान मंत्री का अभिवादन करेंगे क्यारा है थेलाए जोगा पीय पीए सिंदू मंदिर को कोटी कोटी बंदन मानवता के घोरिशिकर को कोटी कोटी बंदन प्रमुक स्वामी को बंदन महंत स्वामी जी को बंदन ये मंदिर ऐसा कमल खिला है वही धर्म कहलाएं जो हाफस में प्यार बढ़ाएं देश वेश संस्कृती धर्म के भेद सभी भूल जाएं तो इसीधा प्रसानलाब अबुदाबी से देख रहे थे जहाँ भव्वे हिंदु मंदिर का वहाँ पर लोकार पढ़ हुआ प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी के हाटों और इस कालेकर्म का सीधा प्रसानलाब देख रहे थे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी मेंद्र